कुवैक में हुए भयानक अग्नीकांड ने पूरे भारत को जगजोर कर रख दिया है क्योंकि इस हाथसे में जितने भी लोगों ने जान गवाई है उन में से जारतर भारत के ही है यही वज़य है कि भारत सरकार लगातार इस अग्नीकांड की मोनिट्रिंग कर रही है बेगुनाहों की मौत का गुनहगार है कौन इस मातम का जिम्मेदार है अब राख के धेर से इनी सवालों के जवाब तलाश ये जाने है भारत सरकार लगातार इस मामले पर अपनी नजरें बनाए हुए है खुद PMO हर घड़ी हर घंटे इस भयानक अगनिकांड की मौनिटरिंग कर रहा है कुवैत शहर में आग लगने की घटना दुखद है मेरी समवेदनाई उन सभी लोगों के साथ हैं जिन्होंने अपने प्रियजनों को खो दिया है मैं प्रार्शना करता हूँ के घाया लोग जल्द से जल्द ठीक हो जाएं कुवैत में भरतिये दूतावास इस सित पर बारीकी से नजर रख रहा है और प्रभावितों की सहयता के लिए वहां के अधिकारियों के साथ मिलकर काम कर रहा है कुवैत टाइम्स की रिपोर्ट के मताबिक इस भयानक हाथसे में अपनी जान गवाने वाले लोगों की तादाद बढ़कर उनन्चास हुचकी है अभी तक की जानकारी के मताबिक मरने वालों में ज्यादातर भारती हैं मरने वालों के परिजनों को दो-दो लाख रुपए मुआउजे का भी ऐलान कर दिया गया है हम लोगों की सबकी समयतना है उन परिवारों के साथ जिनके लोग वहां थे और इस गटना में उनकी मिर्थ हुई है अभी माने प्रहान मंतीजी ने हम लोगों की बैठक ली है और हम लोगों के पास जो रिपोर्ट है कि जो घायलें उनकी अच्छे ढंक से देख भाल हो रही है और जिनकी मिर्थ हो गई है उनकी जल्दी से जल्दी उनका इडेनिफिकेशन का प्रोसेस चालू है और उनको जल्दी जल्दी देश ले जाने की तैयारी है दावा किया जा रहा है कि जिस बिल्डिंग में आग लगी वहां 160 से ज्यादा लोग रहते थे इनमें ज्यादा तर भारतिय थे खबर तो ये भी है कि इस हाथसे में मारे गए सबसे ज्यादा लोग केरल से तालुक रखते हैं यही वज़ा है कि विदेश मंत्री एस जैशंकर ने भी अपनी समवेद्नाओं को जाहिर किया कुवेर्ट शेहर में आग लगने की घटा के खबर सुनकर बहुत दुख हुआ हमारे राजदूत शिविर में गए हैं इस संबंध में सभी संबंधित लोगों की पूरी सहयता करेगा जानकारी के मुताबिक जिस छे मंजिला इमारत में आग लगी वहां सिलिंडर में धमाका हुआ था जिस वज़े से आग तेजी से फैलती गई फिलहाल इस हाथसे का पूरा सच क्या है ये जाँच के बाद ही सामने आएगा लेकिन मौजूदा सच यही है कि इस भयानक हाथसे से कई परिवार मातम में डूबे हुए है बाहर गर्मी जुलसा रही है यूपी में भी गर्मी का बुरा हाल है अगले तीन दिन गर्मी से बेहत सावधान रहने की जरूरत है देखे एरोपोल माई के बाद जून की गर्मी लोगों का इम्धिहान ले रही है राजधानी दिल्ली समित कई इलाकों में तापमान 45 दिगरी तक पहुँच चुका है वहीं यूपी में भी भी भीशन गर्मी पड़ रही है बाहर लू के थपेडों ने लोगों की मुश्किल बढ़ा दी है लेकिन 15 जून तक लोगों को राहत मिलने के आसार कम ही है यूपी की कई शहर भायंकर लू की चपेट में है जिससे घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है लोगों को बारिश का बेसबरी से इंतजार है हलाकि मौनसून महराष्ट और दक्षणी राज्यों में पहुँच चुका है और कई जगों पर भारी बारिश का भी अलर्ड जारी कर दिया गया है दिम की गर्मी जहां जुलसा रही है तो वहीं रात में भी पसीने चुड़ा रही है मौसम विभाग ने यूपी के कई शहरों के लिए रेट अलर्ड जारी किया है बांदा, चित्रपूर, कोशामभी, प्र्यागराज, फतहपूर और आसपास के इलाकों में भीशन लू का असर दिखाई दे सकता है किस-किस राज्यों में हीट वेव की सिती और क्या अलर्ड आप लोगों की तरफ से है देखिए अगर आप इस मैप में देखेंगे हमारा जो कोर हीट वेव का अभी जोन है वो है हमारा बिहार जार्खन उत्तरप्रदेश इन सभी राज्यों में आज रेड अलर्ड रहेगा यानी दो से तीन दिन गर्मी जुलसाने वाली है मौसम विभाग ने कई शहरों के लिए औरिंज अलर्ड भी जारी किया है इनमें प्रतापगड, मिर्जापूर, वारनसी, संत्रविदासनगर, कानपूर, हमीरपूर, महोबा, जहांसी, ललितपूर शामिल है बढ़ती गर्मी की वज़ा से डिहाइड्रेशन की समस्या भी आ रही है अस्पतालों में भी मरीजों की संख्या बढ़ रही है डॉक्टर, मरीजों को तेज धूब से बचने की सलहा दे रहे है गोरगपूर में पी एचसी, सी एचसी से लेकर जिलास्पताल और बी आडी मेडिकल कॉलिज तक के अस्पतालों में बेड की विवस्था के साथ-साथ इलाज और दवा के फुक्ता इंतजाम किये गए है इंसान तो इंसान जानवर भी गर्मी से परिशान है वरणसी के सारनाथ में मिनिजू में जानवरों को गर्मी से बचाने के लिए प्रशासन ने इंतजाम किये है पानी के चिरकाव के साथ साफ सफाई का विशेश ध्यान दिया जा रहा है तो वहीं इस तरह सूरज की तपेश कुछ और दिन दिखने वाली है इसलिए बेहत साथान रहने की जरूरत है और इसे के साथ वक्त एक ब्रेक का हो गया है दिखते रहें न्यूस एटीन प्रेक का बादी की जरूरत है